हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका प्रियंका Learning Classes में। Jpsc के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए पीटी का प्रैक्टिस सेट आज से स्टार्ट हो रहा है। तो चलिए हम लोग देखते हैं इसके अंतर्गत आपका कितना प्रिपरेशन है, बाकी सारे क्वेश्चन का प्रैक्टिस करते हैं ताकि एग्जाम में आपका अच्छा परफॉर्मेंस हो सके। ये द्वितीय पत्र झारखंड सामान्य ज्ञान का सेट है। इसके अंतर्गत पहला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, नागवंशीय राज्य में राजस्व प्रशासन की देखरेख कौन करता था? तो इसका आंसर होगा उपयुक्त सभी, दीवान, पटवारी, वकील। नेक्स्ट है, मुंडा समाज में गांव का मिश्रित रूप क्या कहलाता है? तो हो जाएगा पढ़ा। नेक्स्ट है, पाहन का सहायक सहायक कौन होता था? तो इसका आंसर होगा पुजारा। नेक्स्ट है, हो जनजाति समाज में विवाह प्रथा क्या है? तो इसका आंसर होगा डी, उपयुक्त सभी, वधु मूल्य की प्रथा, विवाह बहुगोत्रीय होता है, आदि बापला, दिकू आदि, ओपोर तिपी, राजी खुशी, अनादर आदि विवाह प्रचलित है। नेक्स्ट देखते हैं, मुंडा और मानकी पद कैसा होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा मनोनीत। नेक्स्ट है, सॉरी इसका आंसर ए होगा वंशानुगत होता है। नेक्स्ट है, संस्थान संथाल जनजातियों का सबसे सर्वशक्तिमान ईश्वर का क्या नाम है? तो इसका आंसर होगा सिंगाबोंगा। नेक्स्ट है, खड़िया जनजाति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, यह जनजाति झारखंड में प्राचीन काल से पाई जाती है। दूसरा, झारखंड के अलावा यह मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल और असम में पाई जाती है। उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोनों, यानी कि दोनों कथन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, माल पहाड़िया पंचायत का प्रधान होता है? तो इसका आंसर होगा माझी। नेक्स्ट है, महान क्रांतिकारी अरविंद घोष और बारिंद्र घोष के नाना राज नारायण बसु कहाँ के रहने वाले थे? तो इसका आंसर होगा देवघर। नेक्स्ट है, चंपारण आंदोलन की रूपरेखा झारखंड को किस स्थान पर तैयार की गई थी? तो रांची। नेक्स्ट है, बिहार स्टूडेंट कॉन्फ्रेंस एक सोलहवां अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो हो जाएगा हजारीबाग। नेक्स्ट है, मुंडा विद्रोह का प्रारंभिक स्वरूप था? तो इसका आंसर हो जाएगा सुधारवादी। नेक्स्ट है, संथाल विद्रोह से प्रभावित क्षेत्र कौन सा था? तो इसका आंसर होगा संथाल परगना। नेक्स्ट है, अंग्रेजों के विरुद्ध प्रथम विद्रोह किस क्षेत्र में हुआ था? तो जगह सिंहभूम। नेक्स्ट है, निम्न में से किसे खिलाफ गंगा नारायण ने भूमिजों को एक अभूतपूर्व नेतृत्व प्रदान किया? तो जगह माधव सिंह। नेक्स्ट है, छोटा नागपुर का पठार की चट्टानें कैसी होती हैं? तो हो जाएगा क्रिस्टलीय एवं कायांतरित। नेक्स्ट है, झारखंड में सर्वाधिक वर्षा होती है? तो इसका आंसर होगा नेतरहाट।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सोन नदी झारखंड किस जिले में प्रवेश करती है? तो इसका आंसर होगा गढ़वा। नेक्स्ट है, पलामू में किस प्रकार की मिट्टी ज़्यादा पाई जाती है? पीली मिट्टी। नेक्स्ट है, झारखंड में प्रति व्यक्ति वन कितना हेक्टेयर है? तो हो जाएगा जीरो पॉइंट एट। नेक्स्ट है, दलमा अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा पूर्वी सिंहभूम। नेक्स्ट है, झारखंड राज्य में सर्वाधिक जनसंख्या वाला जनजातीय समुदाय है तो जाएगा संथाल। नेक्स्ट है, संथाल के कितने गोत्र पाए जाते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा बारह। नेक्स्ट है, उरांव का प्रिय पेय है हो जाएगा हड़िया। नेक्स्ट है, मुंडा जनजाति में ग्रामीण पुजारी को क्या कहा जाता है? तो इसका आंसर होगा डेहरी। नेक्स्ट है, हो जनजाति के देवता कहे जाते हैं तो हो जाएगा बोंगा। नेक्स्ट है, राज्य मंत्री परिषद की नियुक्ति कौन करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा राज्यपाल। नेक्स्ट है, राज्य सरकार को कानूनी संबंधित विषयों पर सलाह कौन देता है? तो हो जाएगा महाधिवक्ता। नेक्स्ट है, झारखंड का सबसे बड़ा संसदीय क्षेत्र कौन सा है? हो जाएगा पश्चिमी सिंहभूम। नेक्स्ट है, झारखंड लोक सेवा आयोग का मुख्यालय कहाँ है? जगह रांची। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, झारखंड में पंचायत समिति सदस्यों की कुल संख्या कितनी है? तो इसका आंसर होगा चौवन सौ तेईस। नेक्स्ट है, झारखंड में तीसरी बार राष्ट्रपति शासन कब लागू हुआ? तो इसका आंसर होगा 18 जनवरी 2013। नेक्स्ट है, नचनी क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा नृत्य। नेक्स्ट है, झूमर गीत कब गाया जाता है? तो इसका आंसर होगा पर्व त्योहार के अवसर पर। नेक्स्ट है, कीर्तनिया लोक नृत्य का संबंध किस देवता से है? तो इसका आंसर होगा श्री कृष्ण। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन संथालों का प्रिय वाद्य है? तो इसका आंसर होगा केंद्रीय और भुआंग। नेक्स्ट है, बिरहोर जनजाति किस चित्रकला में निपुण माने जाते हैं? तो इसका आंसर होगा कोहबर। नेक्स्ट है, संथालों की कहानियों का मुख्य पात्र होते हैं तो हो जाएगा जंगली पशु। नेक्स्ट है, बाइबल का नागपुरी में अनुवाद किसने किया? तो हो जाएगा पी इग्नेट्स। नेक्स्ट है, झारखंड का जनजाति परिवार कैसा है? तो हो जाएगा पितृसत्तात्मक। नेक्स्ट है, सेवा विवाह निम्न में से किस जनजाति में प्रचलित है? तो इसका आंसर होगा उपयुक्त सभी, संथाल, मुंडा, बिरहोर। नेक्स्ट है, निम्न में से किस जनजाति में महिलाओं को हल और तीर धनुष चलाना छूना निषिद्ध है? तो इसका आंसर होगा हो। नेक्स्ट है, डायन प्रथा का मुख्य कारण है? तो इसका आंसर होगा अशिक्षा और अंधविश्वास। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सदानों की जीविका का मुख्य पेशा है? तो हो जाएगा कृषि। नेक्स्ट है, निम्न में से किस मिशन ने 7 जुलाई 1944 को रांची में संत जेवियर कॉलेज की स्थापना की? तो हो जाएगा रोमन कैथोलिक मिशन। नेक्स्ट है, कोल्हान विश्वविद्यालय कहाँ अवस्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा चाईबासा। नेक्स्ट है, तिलैया स्थित सैनिक स्कूल की स्थापना कब हुई थी? तो इसका आंसर होगा उन्नीस सौ तिरसठ। नेक्स्ट है, मारंग गोड्डा नीलकंठ हुआ के लेखक कौन है? तो इसका आंसर होगा महुआ मांझी। नेक्स्ट है, डार्क हॉर्स किसकी रचना है? तो इसका आंसर हो जाएगा नीलोत्पल मृणाल। नेक्स्ट है, संथाली भाषा के उपन्यास मुइला चेतेते दाई के उपन्यास कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा नक्कू सोरेन। नेक्स्ट है, नागवंशावली के रचनाकार कौन है? तो इसका आंसर होगा बेनीराम मेहता। नेक्स्ट उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में एम्स्टर्डम ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाली हॉकी टीम की कप्तानी किसने की थी? तो इसका आंसर होगा जसपाल सिंह। नेक्स्ट है, सावित्री पुत्री पुत्री किस खेल से जुड़ी हुई है? तो इसका आंसर हो जाएगा हॉकी। नेक्स्ट है, डिंगवाडीन स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा धनबाद। नेक्स्ट है, मेगा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स कहाँ स्थित है? तो ये हो जाएगा रांची। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिरसा मुंडा पुरस्कार से सम्मानित संजीव कुमार सिंह किस खेल के प्रशिक्षक हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा तीरंदाजी। नेक्स्ट है, छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 में कुल कितनी धाराएँ हैं? तो इसका आंसर होगा दो सौ इकहत्तर। नेक्स्ट है, छोटा नागपुर में पहली बार सर्वे के कार्य कब प्रारंभ हुआ था? तो इसका आंसर होगा 1902। नेक्स्ट है, निम्न में से किस प्रमंडल में छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 लागू नहीं है? तो इसका आंसर होगा संथाल परगना। नेक्स्ट है, छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम के पूर्व प्रथम वर्ष का सर्वे क्या कहलाता है? तो हो जाएगा टर्वर सर्वे। नेक्स्ट है, कंडस्टर सर्वे का सर्वे क्या है था? तो इसका आंसर हो जाएगा सीएनटी एक्ट के पूर्व दूसरे वर्ष का सर्वे। नेक्स्ट है, संथाल परगना इक्वालिटी कमेटी का गठन किस वर्ष हुआ था? तो इसका आंसर होगा उन्नीस सौ सैंतीस। नेक्स्ट है, संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम उन्नीस सौ उनचास में कुल कितने अध्याय हैं? तो इसका आंसर होगा नौ। नेक्स्ट है, संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, मिस्टर गैजर की बंदोबस्त रिपोर्ट देखने के बाद तत्कालिक बिहार सरकार ने संथाल परगना इक्वालिटी कमेटी उन्नीस सौ सैंतीस का गठन किया। दूसरा, इस अधिनियम के कुल दस अध्याय हैं। उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? तो इसका आंसर हो जाएगा केवल एक। नेक्स्ट है, संथाल परगना में पहली रैयत कानूनी संथाल परगना सेटलमेंट रेजुलेशन एक्ट अठारह सौ बहत्तर था। यह किस वर्ष पारित किया गया था? तो इसका आंसर होगा अठारह सौ बहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम उन्नीस सौ उनचास निम्न में से किस जिले में लागू नहीं होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा रांची। नेक्स्ट है, पेशा कानून को कब लागू किया गया? तो इसका आंसर होगा 24 दिसंबर उन्नीस सौ छियासठ। नेक्स्ट है, किस वर्ष वैज्ञानिक तरीके से सर्वे कराकर रैयतों एवं जमींदारों के जमीन का आवंटन किया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा 1902। नेक्स्ट है, भारत के कुल तसर उत्पादन का कितना भाग झारखंड में होता है? तो इसका आंसर होगा साठ प्रतिशत। नेक्स्ट है, विश्व में सर्वप्रथम बाघों की गणना कब और कहाँ कराई गई थी? तो इसका आंसर होगा उन्नीस सौ बत्तीस बेतला। नेक्स्ट है, खनिज उत्पादन की दृष्टि से झारखंड का भारत में कौन सा स्थान है? तो इसका आंसर हो जाएगा प्रथम। नेक्स्ट है, एडवेस्टर का मुख्य उत्पादक क्षेत्र है तो इसका आंसर होगा सरायकेला। नेक्स्ट है, नागफेनी जलप्रपात किस जिले में स्थित है? तो जाएगा गुमला। नेक्स्ट है, दुआरी गर्म जल कुंड किस जिले में स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा चतरा। नेक्स्ट है, तिलैया जल विद्युत परियोजना किस जिले में स्थित है? तो हो जाएगा कोडरमा। नेक्स्ट है, झारखंड का ट्रक कारखाना स्थित है तो इसका आंसर होगा जमशेदपुर। नेक्स्ट है, टिस्को की कोयला की प्राप्ति कहाँ होती है? तो इसका आंसर होगा झरिया। नेक्स्ट है, झारखंड की सबसे लंबी राष्ट्रीय राजमार्ग कौन है? तो इसका आंसर होगा N H thirty three. Next question देखते हैं, झारखंड में कुल कितने दूरदर्शन केंद्र है? तो इसका आंसर हो जाएगा दो। नेक्स्ट है, बुनकर क्रेडिट कार्ड योजना का शुभारंभ 16 जून 2012 को किस मुख्यमंत्री द्वारा किया गया? तो हो जाएगा अर्जुन मुंडा। नेक्स्ट है, मनरेगा योजना झारखंड के सभी जिलों में कब लागू हुआ था? तो इसका आंसर होगा एक अप्रैल 2008। नेक्स्ट है, मुख्यमंत्री ग्राम सेतु योजना किस वर्ष शुरू की गई? तो जाएगा 2001। नेक्स्ट है, कौन सा योजना राज्य सरकार द्वारा चलाया जाता है? तो हो जाएगा गोकुल ग्राम विकास योजना। नेक्स्ट है, आश्रम एकलव्य विद्यालय में कितने वर्ष तक की पढ़ाई होती है? तो हो जाएगा छः से बारह। नेक्स्ट है, गोकुल ग्राम विकास योजना का आरंभ कब हुआ? तो इसका आंसर होगा एक अप्रैल 2002। नेक्स्ट है, झारखंड राज्य प्रदूषण नियंत्रण की स्थापना बोर्ड की स्थापना कब हुई थी? तो इसका आंसर हो जाएगा नौ अप्रैल 2001। नेक्स्ट है, संपूर्ण दामोदर घाटी क्षेत्र उद्योगों की बढ़ोतरी से प्रभावित है तो इसका आंसर होगा उपयुक्त सभी, वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण। नेक्स्ट है, झारखंड के किस जिले में सबसे कम पशुधन है? तो इसका आंसर होगा लोहरदगा। नेक्स्ट है, भूकंप जोन फोर के तहत झारखंड कितने जिले में आते हैं? तो इसका आंसर होगा नौ। नेक्स्ट है, झारखंड राज्य में किस वर्ष आपदा प्रबंधन का विभाग द्वारा राज्य आपदा प्रबंधन योजना तैयार की गई है? तो हो जाएगा 2009। नेक्स्ट है, झारखंड राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण J S D M A इस वर्ष गठित की गई है तो हो जाएगा 2010। नेक्स्ट है, जल एवं जलवायु संबंधी आपदाएं हैं तो उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राज्य में बाढ़ से संबंधित आपदा हेतु निम्न में से कौन सा संस्थान शैक्षणिक एवं तकनीकी कार्यों का संचालन करता है? तो इसका आंसर होगा जे सैंक। नेक्स्ट है, श्री चंपई सोरेन को नवगठित झारखंड सरकार में कौन सा मंत्रालय का प्रभार दिया गया है? तो इसका आंसर होगा परिवहन। नेक्स्ट है, समाधान पोर्टल है तो इसका आंसर हो जाएगा झारखंड पुलिस द्वारा जारी किया गया पोर्टल। नेक्स्ट है, कृषि कर्मण पुरस्कार 2020 झारखंड के किस क्षेत्र में उत्पादन के लिए दिया जाता है? तो इसका आंसर होगा धान। नेक्स्ट है, मातृ वंदना योजना के कार्यान्वयन में झारखंड को कौन सा स्थान मिला है? तो इसका आंसर होगा तेईसवां। नेक्स्ट है, पैंतीसवीं जूनियर राष्ट्रीय एथलेटिक्स प्रतियोगिता में अंडर फोर्टीन आयु वर्ग का बेस्ट बालिका एथलेटिक्स किसे घोषित किया गया? तो जाएगा आशा किरण बाला। नेक्स्ट है, शराब पीने वाले राज्यों की सूची में झारखंड कितने स्थान पर है? तो इसका आंसर होगा पच्चीसवां। नेक्स्ट है, राज्य में किसे मुफ्त गैस कनेक्शन देने की घोषणा की गई है? तो इसका आंसर होगा आंगनबाड़ी केंद्र। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना मार्क्स भी देखें कि किस प्रकार आपका मार्क्स आया है और आपकी प्रिपरेशन कैसी है। और टेलीग्राम पर इसका पीडीएफ मिल जाएगा, आप लोग टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.